लदाक सीमा पर चले सेन्य तनाव के बीच अमेरिकी राश्पती दोनाल ट्रम के भारत को G7 में शामिल करने की योचना से चीन आग बबुला हो गया चीन के सरकारी समाचार पत्र ग्लोबल टाइम्स ने कचीनी विश्यशग्य के हवाले से कहा कि भारत के प्रुधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्रम के G7 का वस्तार करके G11 या फिर G12 के जाने पर सकारात्मक जवाब दिया है चीनी समाचार पत्र ने धमकाने के अंदास में कहा कि G7 के विस्तार से शामिल होने की कोशिश कर भारत आग से खेल रहा है